दोस्तों जीमेल आईडी तो सभी आजकल यूज करते ही हैं और टाइम टाइम पर हमें उसका पासवर्ड भी चेंज करते रहना चाहिए। और आप अगर पासवर्ड चेंज करना नहीं जानते हैं तो आज की वीडियो में आपके लिए इसीलिए लेकर आया हूं कि आपको मैं बताऊंगा कि आज अपने जीमेल अकाउंट का पासवर्ड कैसे चेंज कर सकते हैं। और जीमेल अकाउंट का पासवर्ड तो आप आसानी से चेंज कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको करंट पासवर्ड की भी जरूरत पड़ती है। तो आपको मैं दोनों तरीके बताऊँगा कि अगर आपके पास करंट पासवर्ड नहीं है, यानी कि आप अपने जीमेल अकाउंट का पासवर्ड नहीं जानते हैं और फिर भी अपने अकाउंट के पासवर्ड को चेंज भी करना चाहते हैं, तो वो कैसे कर सकते हैं। और अगर आप अपने पासवर्ड को जानते हैं और फिर चेंज करना चाहते हैं तो दोनों ही तरीके मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूं। और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, सब कुछ मैं आपको Mobile की स्क्रीन पर ही ले जाकर दिखाने वाला हूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने जीमेल को ओपन कर लेना है अपने Mobile में। मैं यहाँ पर जीमेल अकाउंट को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको अपने कॉर्नर में ऊपर ही ऊपर प्रोफाइल का आइकन बना नजर आएगा। आपकी प्रोफाइल फोटो अगर आपने लगाई हुई है तो वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगी, नहीं तो आपका ये जो जिस नेम से आपकी आईडी है उसका फर्स्ट नेम यहाँ पर शो होता होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपको अपने गूगल अकाउंट में एंटर हो जाना है। गूगल अकाउंट का ऑप्शन सामने नजर आएगा, गूगल अकाउंट या फिर मैनेज your Google account, दो ऑप्शन आपको नजर आएंगे, किसी पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। गूगल अकाउंट में एंटर हो जाना है। गूगल अकाउंट में एंटर होने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा साइड में सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा, सिक्योरिटी पर आपको क्लिक कर देना है। सिक्योरिटी पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है थोड़ा सा, और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड का, तो पासवर्ड पर आपको क्लिक कर देना है। पासवर्ड पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएंगे और यहाँ पर आपको एंटर your password का ऑप्शन मिलेगा, यानी इस बॉक्स में आपको अपने पासवर्ड को भरना है पहले कि आप अपना पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो पहले भाई यहाँ पर अपना पासवर्ड डालिए कि आप ही हैं जो पासवर्ड चेंज कर रहे हैं, क्योंकि गूगल वेरीफाई करता है कि to continue first verify that it's you, कि आप ही हैं जो अपने पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं, क्योंकि हो सकता है किसी ने आपका Mobile ले लिया हो या कोई और आपका पासवर्ड चेंज कर रहा हो, तो इसलिए सबसे पहले आपको यहाँ पर पासवर्ड एंटर कर देना है। तो यही प्रॉब्लम आती है लोगों को कि यहाँ पर अपना पासवर्ड ही उनको याद नहीं है, तो वो कैसे पता कर सकते हैं आपको मैं बता देता हूँ। इसके लिए आपको बैक जाना है और बैक जाने के बाद आपने सिक्योरिटी पर क्लिक किया था, सिक्योरिटी पर क्लिक करके आपको यहाँ पर पासवर्ड पर क्लिक किया था। इस पासवर्ड पर क्लिक नहीं करना है, आपको नीचे ही नीचे आ जाना है, बिल्कुल नीचे आ जाना है। और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड मैनेजर का, तो पासवर्ड मैनेजर पर क्लिक कर देना है। पासवर्ड पर मैनेजर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपने गूगल अकाउंट का पासवर्ड मिल जाएगा। जैसे मेरे यहाँ पर अमेजोन और ई पी एफ इंडिया और फेसबुक डॉट कॉम ये शो हो रहे हैं, तो मेरी अदर जीमेल अकाउंट है उसमें गूगल अकाउंट के भी शो हो रहे हैं। तो आपको यहाँ पर गूगल अकाउंट के पासवर्ड शो हो जाएंगे। जैसे ही इन पर आप क्लिक करेंगे तो अपने पासवर्ड को आप देख सकते हैं, लेकिन हो सकता है आपके इस जीमेल में पासवर्ड सेव ना हो, तो यहाँ से आप अपनी दूसरी जीमेल आईडी में भी देख सकते हैं। मतलब जैसे आपका किसी मतलब मल्टीपल अकाउंट आपने यहाँ पर लॉगिन किए हुए हैं, तो हो सकता है किसी अदर जीमेल में आपके पासवर्ड वहाँ पर सेव हो। तो कुल मिलाकर आप अपनी सभी जीमेल आईडी में पासवर्ड चेक कर लीजिए, गूगल अकाउंट के पासवर्ड आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो पासवर्ड पता करने के बाद आपको बैक जाना है और बैक आने के बाद आपको ऊपर वहीं पासवर्ड वाले ऑप्शन में जाना है। पासवर्ड पर क्लिक किया, पासवर्ड तो हमें करंट पासवर्ड पता चल ही गया है, तो यहाँ पर आपको अपना करंट पासवर्ड डाल देना है।
मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। तो पासवर्ड डालने के बाद आपके पास ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आपको न्यू पासवर्ड एंटर कर देना है और यहाँ पर कंफर्म न्यू पासवर्ड, दो बार आपको पासवर्ड एंटर कर देने हैं आपके, और यहाँ पर चेंज पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। आपका पासवर्ड आसानी से चेंज हो जाएगा। तो ये तो रही करंट पासवर्ड पता करने के बाद पासवर्ड चेंज करने की। और एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, बैक जाना है और अगर आपको अपना पासवर्ड यहाँ पर नहीं मिलता है, जैसे जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि अपने जीमेल में जाकर पासवर्ड देख सकते हैं, लेकिन बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आएगी कि वहाँ पर उनका पासवर्ड देखने के लिए नहीं मिलेगा, मैं जानता हूँ। तो आपको पासवर्ड कैसे चेंज करना है, यहाँ पर पासवर्ड पर क्लिक करना है और यहाँ पर अपना जो एंटर your password मांगेगा, यहाँ पर अपना पासवर्ड तो आपको याद है नहीं और मिला भी नहीं है ढूंढने से भी, तो कोई बात नहीं, आपको यहाँ पर फॉरवर्ड पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। फॉरवर्ड पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पर दो तीन ऑप्शन आएंगे। जैसे मेरे Mobile में आ रहा है यहाँ पर कंफर्म योर स्क्रीन लॉक और एंटर योर पासवर्ड और गेट ए वेरिफिकेशन कोड एट मेरे एक मेल आईडी दी हुई है यहाँ पर, यानी आपने एक रिकवरी मेल डाला होगा अपने जीमेल में, उस पर एक कोड जाएगा, या फिर स्क्रीन का पासवर्ड डालना है आपको, मतलब दो तीन तरीके आपके पास आएंगे। और यहाँ पर Mobile नंबर भी शो हो जाएंगे आपके Mobile में कि आपको उस पर एक कोड मिलेगा, वहाँ से आप अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। तो इन सभी में से भी अगर आपके पास कोई भी मतलब कोई भी चीज़ अवेलेबल नहीं हो, जैसे जीमेल रिकवरी मेल नहीं हो या स्क्रीन का पासवर्ड, मतलब इस तरह से ऑप्शन आपके पास ना आए या Mobile नंबर भी अवेलेबल नहीं हो, तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन और मिलेगा, try another way to sign in, इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद मेरे पास जो मैसेज शो हो रहा है, आपके पास भी हो सकता है, सभी Mobile में शो, शो नहीं होगा ये। Google confirm that is this phone is yours, यानी ये फ़ोन मेरा है और ये आप this help to show that is really you trying to sign in, और आप मतलब ये फ़ोन मेरा है और मैं इसी में साइन इन करने का ट्राई कर रहा हूँ। तो आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पर एक मैसेज शो हो जाएगा, you will get a link to reset your password after six hours, यानी कि मेरे पास एक मेल आईडी पर एक लिंक भेजेगा ये गूगल, जहाँ से मैं अपने पासवर्ड को रीसेट कर सकता हूँ। तो इस तरह से आप अपने जीमेल अकाउंट के पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। और इन सब के अलावा आपको फिर भी कोई समस्या आती है तो आप भाई मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना या फिर Instagram पर मैसेज कर देना, वहाँ पर मैं आपको ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।